नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन और आप देख रहे हैं एथिकल हैकिंग बिगनर कोर्स। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अटैकर किस तरह से नेटवर्क के अंदर आने के बाद नंबर ऑफ होस्ट को डिस्कवर करता है। आप ऐसा बोल सकते हैं, जब अटैकर नेटवर्क के अंदर आता है तो नेटवर्क के अंदर जितने भी अवेलेबल सर्वर या क्लाइंट होते हैं वो उन्हें डिस्कवर करता है, उन्हें वो ट्रेस करता है, उनके आईपी की डिटेल निकालता है, जिसके बाद ही वो आगे जा सकता है। जब तक उसे सर्वर या जो क्लाइंट नेटवर्क के अंदर है उनकी डिटेल उसे नहीं मिलेगी तब तक वो आगे की स्टेप नहीं ले सकता है। अब इसके पहले के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से नेटवर्क के अंदर अटैकर एंटर करता है। मैंने आपको उसका एक तरीका बताया है, ऐसे बहुत से रास्ते होते हैं जिससे नेटवर्क के अंदर अटैकर आ सकता है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमने इसके पहले के वीडियो में देखा था कि हम किस तरह से VPN client को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास आज भी एक VPN file available है जिसे मैं यूज़ करने वाला हूँ। ये प्रीवियस वीडियो से हमने डाउनलोड करा था। यदि आपने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो एक बार आप उसे देख ले। जो क्लास नंबर 10 है वो इम्पोर्टेंट है। अब हम आगे चल रहे हैं। अब यहाँ मैंने कमांड दी ओपन VPN, उसके बाद फाइल नेम मैंने दिया, यूजर नेम आर्मर था हमारा और पासवर्ड इसका हमने सेट करा था 123। हम एंटर करेंगे और I hope इसने हमारा इंटरफेस इनेबल कर दिया होगा। आप देख सकते हैं इसने हमारा एक इंटरफेस इनेबल कर दिया है, जो कि आप देख पा रहे हैं 172.25.10.2। अब हमने जब pfSense को लॉगिन किया था तो हमें दो चीज़ें यहाँ पता चली थी, एक वैन IP और दूसरा लैन IP। तो हम एक बार वो लॉगिन करके देखते हैं। तो pfSense मैं लॉगिन कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं हमारे पास दो IP है, एक वैन IP है और एक लैन IP। अब जो लैन IP है ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट रखता है। अब देखिए pfSense के अंदर DHCP server होता है। अटैकर डायरेक्टली DHCP server के लिस्ट से पता कर सकता है कि नेटवर्क के अंदर कितने नंबर ऑफ IP live है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हम चलते स्टेटस पर, यहाँ हमें मिलेगा DHCP list. आप देख पाएंगे जितने भी नंबर ऑफ PC live थे उनके क्या IP है वो हमें यहाँ पता चल रहा है, उनके मैक एड्रेस भी पता चल रहा है और होस्ट नेम भी पता चल रहा है और कब से वो एक्टिवेटेड है वो भी हमें पता चल रहा है लिस्ट टाइम के अकॉर्डिंग। अब देखिए क्या होता है कि नेटवर्क के अंदर जो नंबर ऑफ सर्वर्स होते हैं उन्हें स्टैटिक IP दिया जाता है, उसे DHCP server से IP नहीं मिलेगा, तो हो सकता है वो IP यहाँ आपको ना मिले। फिर भी पेनिट्रेशन टेस्टर या हैकर मैनुअल अप्रोच करता है कि आइडेंटिफाई करे वो लाइव होस्ट को। अब चलिए हम देखते हैं कि वो किस तरह से आइडेंटिफाई करता है लाइव होस्ट को। मैं सबसे पहले आपको एक टर्मिनल पर ले जा रहा हूँ।
यहाँ हम एक पैकेज को पहले इंस्टॉल करने वाले हैं। उस पैकेज को आप पहले डाउनलोड कर देना, मैं आपको इसकी लिंक दे रहा हूँ। इस पर्टिकुलर लिंक पे आप जाना, यहाँ आपको एक पैकेज मिलेगा Angry IP Scanner. इसके अंदर आप लाइनक्स के लिए डेबियन पैकेज को डाउनलोड कर लें। मैंने डाउनलोड किया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं LS करके आपको दिखा रहा हूँ। मेरे पास एक पैकेज मैंने डाउनलोड किया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। आप इसे आप इंस्टॉल कर लेना। तो dpkg -i switch use करना है और पैकेज का नाम आपको देना है, तो ये इंस्टॉल कर देगा। मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल था, मुझे इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं थी। आगे हम चलते। अगली जो कमांड मैंने दी इसको IP scan. अब देखिए ये कमांड तभी चलेगी जब ये पैकेट आपके पास इंस्टॉल्ड होगा। IP scan मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं इसका ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस इसने हमें दिया है। यहाँ हमसे नेटवर्क का रेंज मांगा है, तो हम नेटवर्क डिफाइन कर देते हैं 192.168.200। जैसा हम लैन पोर्ट पर देख पा रहे हैं, जो हमारे पास फायरवॉल था इसके लैन IP के अकॉर्डिंग हम देंगे। आप देख सकते हैं 192.168.200.1 इसका नेटवर्क है। अब वैसे ही मुझे इसको डिफाइन करना होगा, तो 2.1 से हमें स्कैन करना है और इसके पूरे नेटवर्क को स्कैन करना है, मतलब लास्ट में 254 आप मेंशन करते हैं। अब इसके बाद IP range हमने दी है। इसके अलावा आप फाइल के अकॉर्डिंग भी दे सकते हैं कि एक टेक्स्ट फाइल आप बना दे, उसके अंदर नंबर ऑफ IP की डिटेल आप मेंशन कर दे, उससे भी हम दे सकते हैं। रैंडम ये स्कैन करेगा, हमें रेंज में स्कैन करना है। हमारे होस्ट का नाम आप देख सकते हैं, नेटवर्क आप देख सकते हैं हमने दिया है। आप चाहे तो यहाँ से स्लैश रोटेशन का यूटिलाइज़ कर सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ये सेटिंग कर लेता है। आप दोनों तरीके यूज़ कर सकते हैं, रेंज के अकॉर्डिंग या नेटवर्क के अकॉर्डिंग। हम स्टार्ट करते तो ये क्या करेगा, नंबर ऑफ आईपीस को पिंग करेगा। जो भी नंबर ऑफ डिवाइसेस इनेबल होगी या ऑन होगी जिस पे ICMP packet का रिस्पॉन्स मिल रहा होगा, ये हमें लाकर दे देगा। आप देख सकते हैं ये नंबर ऑफ ट्राई कर रहा है। आप जैसा देख पाएंगे जो ग्रीन आइकॉन है ये लाइव है हमारे पास। इसने टोटल 6 IP हमें लाइव ला कर दिए। टोटल IP इसने जो स्कैन करे 254 स्कैन करा है। आप देख पाएंगे, मैं इसे शॉर्ट कर लेता हूँ तो शॉर्ट बाय पिंग, तो इन IP को आप देख सकते हैं 200.1, 200.23, 200.24, 200.25, 200.27, 200.21। तो ये नंबर ऑफ IP हमें लाइव मिले हैं। अब देखिए ये बैकग्राउंड में क्या कर रहा है, इसे मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। अब हम Wireshark को यूज़ करने वाले, हमें ये देखना कि बैकग्राउंड में क्या प्रोसेस हुई है, तो उसके लिए Wireshark हमें यूज़ करना होगा। Wireshark को मैं उसी इंटरफेस पर रन करने वाला हूँ जिससे हम ये सारा कम्युनिकेशन कर पा रहे। जो VPN connection हमने बनाया उसी इंटरफेस को मैंने सेलेक्ट करा है। यहाँ मैं इसे फिल्टर कर देता हूँ ICMP। Then मैं वापस से इसे रन करने वाला हूँ, जिससे आप अच्छे से समझ पाएंगे कि बैकग्राउंड में इसने किस तरह से काम करा है। मेरे PC का जो वर्चुअल IP था 172.168.10.2, क्योंकि ये आईपी मुझे VPN से मिला है, ये वर्चुअल इंटरफेस VPN का होता है। आप देख सकते हैं ये मेरा VPN interface है, ये उसका आईपी है। उसके बाद आप इस आउटपुट पे देखिएगा जो Wireshark ने हमें दिया है 172.25.10.2, और इसने हमें एक आईपी दिया 192.168.200.80, और इसने ICMP packet को सेंड करा था इस आईपी से इस आईपी पर। ICMP ping request हमारी गई है। यदि हमें इसका रिस्पॉन्स मिलता है it means वो अवेलेबल है, वो रिस्पॉन्स यदि नहीं मिलता है मतलब वो अवेलेबल नहीं है। आप जैसा देख पाएंगे हमने सबसे पहले 1 को रिक्वेस्ट करा था, इसका हमें रिप्लाई मिला, it means ये अवेलेबल है, इसमें ICMP packet allow है। ये हमारे फायरवॉल का लैन पोर्ट है जिस पे हम पिंग कर पा रहे हैं, जबकि हम वैन पोर्ट पर पिंग नहीं कर पा रहे थे। आप इसी तरह से दूसरा आईपी देख सकते हैं, 10.2 को हमने पिंग करा है, इसका रिप्लाई हमें नहीं मिला है। इसी तरह से आप आगे जा सकते हैं। तो नंबर ऑफ आईपी आप इस तरह से देखते जाइए, आपको नंबर ऑफ डिटेल ये देते जाएगा। मैं आपको यहाँ फिल्टर करके दिखा देता हूँ। तो जो हमारे आईपी हमें मिले थे ip.add equal to 192.168.1.200. हमें 21 एक मिला था। हमने मेरे पीसी से हमने टारगेट आईपी को पिंग करा, एक इको पिंग रिक्वेस्ट हमारी गई है और इस पिंग रिक्वेस्ट का हमें रिप्लाई मिला है। फिर हमने पिंग रिक्वेस्ट सेंड करा, फिर हमें रिप्लाई मिला, फिर हमने सेंड करा, फिर रिप्लाई मिला। यदि सामने वाले पीसी से हमें पिंग रिक्वेस्ट का रिप्लाई मिलता है it means वो अवेलेबल है, लाइव है, राइट। तो इस टूल ने यही काम करा है। मैं आपको अनदर आईपी दिखा देता हूँ, आप देख पाएंगे हमारे पास नंबर ऑफ आईपी आए 6, इसने अगेन हमें ला कर दिए। हम इसे शॉर्ट करते, दूसरा आईपी 25 था, आप देख पाएंगे कि सेम आउटपुट इसका भी हमें मिलेगा। आप देख सकते हैं रिक्वेस्ट गई, रिप्लाई आया, रिक्वेस्ट गई, रिप्लाई आया। बट मेरे पास एक आईपी है जिसका इसने रिप्लाई नहीं दिया है, it means 200.26, इस आईपी को ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाया है। आपको मैं आउटपुट दिखा देता हूँ जो हमारे टूल ने हमें आउटपुट दिया है, आप देख सकते हैं वो आईपी इस पर नहीं है। अब मैं ज़रा इसे मैनुअल पिंग करके आपको दिखा देता हूँ। आप देख पाएंगे मैंने एक पिंग कमांड दिया 192.168.200.26, हम इससे पिंग नहीं कर पा रहे। अब ऐसा इसलिए मेरा जो पीसी वो लाइव है, नो डाउट ऑफ नहीं है, ये लाइव है, नेटवर्क से कनेक्टेड भी है, बट हम पिंग नहीं कर पा रहे। ऐसा इसलिए क्योंकि मेरे पीसी का जो इंटरनली फायरवॉल है इसमें ICMP packet को ब्लॉक किया गया है, राइट। तो मैं आपको इसका फायरवॉल दिखा देता हूँ। कंट्रोल पैनल में मैं जा रहा हूँ, आप देख पाएंगे फायरवॉल की जो सेटिंग है वो इनेबल है, एज वेल एज इसने ICMP packet को ब्लॉक करा है। यदि मैं फायरवॉल को ऑफ करता हूँ तो ये अब पिंग भी कर पाएगा। आप देख पाएंगे ये पिंग का रिप्लाई हमें मिल गया है। अब ये टूल भी हमें आउटपुट लाकर दे देगा।
आप देख सकते हैं इसे ये पीसी मिल चुका है। अब ये टोटल 7 पीसी हमें बताने वाला है कि 7 पीसी आपके नेटवर्क के अंदर लाइव है। अब ये टूल ICMP packet को ही सेंड करता है। आप देख पाएंगे मेरे नेटवर्क के अंदर अब 7 पीसी है, क्योंकि एक जो फायरवॉल ब्लॉक कर रहा था उसे अभी हमने ऑफ कर दिया, राइट। ये सारी चीज़ें जब हम नेटवर्क को पेनिट्रेट करते हैं तो हमें इस तरह से किसी पीसी का एक्सेस तो नहीं होता है कि हम जाके फायरवॉल बंद कर दें। अभी समझने के लिए मैंने उसे ऑफ करा था। आप देख पाएंगे हमारे पास अब 7 पीसी लाइव है जिनके आईपी हमें मिले हैं। अब इसी तरह से हम आगे चलते हैं। इसके अलावा अब अनदर एक टूल यूज़ कर सकते हैं जो मैंने आपको इसके पहले के वीडियो में भी बताया था, इसको fping। मैं आपको fping की कमांड बता देता हूँ। आप देख सकते हैं सिंपल सी कमांड है fping -g। हमने नेटवर्क डिफाइन करा है, नेटवर्क में सही कर देता हूँ इसका 200.1 मुझे देना है /24। उसके बाद हमने -a switch use करा है, जो भी लाइव होंगे केवल वही आईपी हमें चाहिए, और एक ये फाइल बना देगा infosec warrior network.txt। आप इसे देख पाएंगे। अगेन ये भी ICMP packet को यूज़ करने वाला है। यदि मैं आपको इसका भी बैकग्राउंड प्रोसेस बताऊं तो आप देख पाएंगे। आप देख सकते हैं ICMP packet हमारा सेंड हो रहा है। इस पर मैं इसे रिस्टार्ट कर रहा हूँ, शायद स्कैनिंग कंप्लीट हो गई है। हम एक बार फिर से इसे रन करते हैं। आप देख सकते हैं ICMP ping request हमारी जा रही है, हमें रिप्लाई मिलेगा तो वो लाइव है। रिक्वेस्ट कंटिन्यू हमारी सेंड हो रही है और हमें उसका रिप्लाई भी मिल रहा है। जो पीसी लाइव है उसका हमें रिप्लाई मिलेगा, और यदि रिप्लाई नहीं मिला है हमें तो इसका मतलब ये नहीं कि वो लाइव नहीं है। हो सकता है ICMP packet उस पर्टिकुलर सर्वर पर ब्लॉक हो फायरवॉल के थ्रू, तो हमें उसका रिप्लाई नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं इसने हमें नंबर ऑफ आउटपुट ला कर दिया है। मैं आपको इस फाइल को बता देता हूँ जिसमें हमने आउटपुट लिया है। तो ip-live. हमने एक फ़ाइल बनाई थी, इसको इन्फोसेक वॉरियर, मैं आपको इसे दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं नंबर ऑफ जो IP है वो हमें मिले हैं। आप चाहे तो Angry IP Scanner use कर ले और आप चाहे तो fping use कर सकते हैं। It depend on you, आपके ऊपर ये डिपेंड करता है जो भी आप यूज़ करना चाहें। आगे हम चलते हैं, अब अगली कमांड की ओर हम चलते हैं। अब बात करते हैं king of network scanner is called nmap। Nmap सबसे बेस्ट टूल होता है इस काम के लिए कि नेटवर्क के अंदर लाइव होस्ट को आपको डिस्कवर करना है या नंबर ऑफ पोर्ट स्कैनिंग करना है, इन सारे काम के लिए सबसे जो बेस्ट टूल होता है वो है according to me is called nmap, right. हम nmap का यूज़ करते हैं और पता करते हैं कि हम किस तरह से होस्ट को डिस्कवर कर सकते हैं। तो सिंपल सी कमांड दी हमने nmap।
--help। अब देखिए nmap का ग्राफिकल इंटरफेस भी आता है जिसे zenmap बोलते हैं, आप चाहे तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं। मैं पहले आपको zenmap ही दिखा देता हूँ, फिर nmap पर हम आ जाएंगे। आप देख सकते हैं मेरे पास zenmap आ चुका है, आप चाहे तो इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ आपको टारगेट डिफाइन करना है, तो हमने अपना जो इंटरफेस था उसके अकॉर्डिंग जो डिटेल हमारे पास थी वो हमने यहाँ डिफाइन कर दी। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें पिंग स्कैन करना है। तो आप पिंग स्कैन सेलेक्ट कर ले, आप कमांड देख पाएंगे और स्कैन पर आप क्लिक करें। आप देख सकते हैं इसने भी नंबर ऑफ आईपी हमें ला कर दिए 7 जो कि लाइव थे, उनकी डिटेल इसने हमें ला कर दिया है, जैसा आप देख पा रहे होंगे। मैं इसको थोड़ा सा एक्सपांड करता हूँ जिससे हमें पूरा आईपी विजिबल होगा, जो कि आप देख सकते हैं। आप इसको भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। अब देखिए zenmap मैं ये रिकमेंडेड नहीं करूँगा कि आप यूज़ करें, क्योंकि nmap का जो कमांड लाइन इंटरफेस है वो मच बेटर है। अब हम ग्राफिकली उतना ज़्यादा फैमिलियर हो वो ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आगे जो भी चीज़ें हम करने वाले वो कमांड लाइन इंटरफेस से ही करने वाले, तो आपको अब इसकी आदत डाल लेनी चाहिए। चलिए मैंने आपको nmap का हेल्प दिखाया था जो कि आप देख सकते हैं। इसमें मैं आपको ये पर्टिकुलर सेक्शन समझाने वाला हूँ जिसे हम बोलते हैं होस्ट डिस्कवर। होस्ट डिस्कवर जैसा मैंने आपको बताया कि जब नेटवर्क के अंदर अटैकर आ जाता है, चाहे वो फायरवॉल को कॉम्प्रोमाइज़ कर कर आए या किसी तरह के मालवेयर को या you can say Trojan को किसी एम्प्लॉय को सेंड कर कर आए या फिर वो फिजिकली उस नेटवर्क के अंदर आ जाए, तो उसके बाद उसकी अगली जो स्टेप होती है वो होती है होस्ट डिस्कवर, कि नेटवर्क के अंदर जितने भी नंबर ऑफ आईपी अवेलेबल है उनकी डिटेल वो निकालता है, राइट। तो मैं आपको इसके स्विचेस बता रहा हूँ। जो पहला स्विच है इसको SN, इसका फुल फॉर्म होता है पिंग स्कैन। ये पोर्ट डिस्कवर नहीं करता है, आप बोल सकते हैं डिसेबल कर देता है पोर्ट स्कैनिंग, राइट। चलिए मैं आपको इस कमांड को दिखा देता हूँ। तो सिंपल है, आप nmap mention करिएगा, -sn आपको देना है, जो भी आपका नेटवर्क है उसको आप डिफाइन कर दे, आपके केस में आईपी दूसरा हो सकता है, और /24 आप मेंशन कर दे। तो ये क्या करेगा, अगेन ये पिन स्कैन करेगा और आपको लाइव जितने भी नंबर ऑफ पीसीस होंगे उन्हें लाकर दे देगा। आप देख सकते हैं ये नंबर ऑफ पीसीस इसने हमें लाकर दिए, जिनका आप आईपी एड्रेस देख सकते हैं, एज वेल एज इसने हमें बताया कि 7 होस्ट अप है। अब हम चाहे तो इस आउटपुट को फिल्टर भी कर सकते हैं। इसके बैकग्राउंड प्रोसेस अगेन इसने ICMP packet को यूज़ करा है। मैं वापस से रन कर रहा हूँ, आप देख पाएंगे इसने भी ICMP packet को ही यूज़ करा है। अब देखिए जो हमारा nmap है ये स्मार्ट टूल है। जब हम इन the lane इसे यूज़ करते हैं तो ये लाइव होस्ट को डिस्कवर करने के लिए ARP request को यूज़ करता है। इसे मैं लास्ट में आपको बताऊंगा। अभी हम पिंग रिक्वेस्ट से ही आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। आप देख सकते हैं 7 IP इसने हमें ला कर दिए जो कि लाइव है। आगे हम चलते हैं। अब हमारे पास जो आउटपुट आ रहा था उसको मैं फ़िल्टर करके केवल लाइव होस्ट को ही प्रेजेंट करने वाला हूँ या प्रिंट करने वाला हूँ। इसके लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ AWK। इसके लिए हमारे पास जो आउटपुट आ रहा था उसमें स्कैन वर्ड आ रहा था, उसे मैं फ़िल्टर कर रहा हूँ। एज वेल एज हम चाहते हैं कि उसका पर्टिकुलर जो IP section है वही हमें मिले, तो हमने प्रिंट करा $5। आप देख पाएंगे जो हमारे पास आउटपुट आ रहा था उसको मैंने थोड़ा सा चेंज करके केवल नंबर ऑफ IP को ही प्रिंट करा है, जो कि आप देख सकते हैं। तो हमारे पास 7 IP थे, इन्हें हम किसी फाइल में ले सकते। तो फॉर एग्जांपल IP -list.txt मैंने मेंशन कर दिया। अब ये पूरा आउटपुट उस फाइल में हमें मिल जाएगा। तो आप इस तरह से भी इसे फ़िल्टर आउट कर सकते हैं। आप देख पाएंगे मेरे पास जो IP list थी वो अब अवेलेबल हो चुकी है। nmap से हमने इसे जनरेट करा है। आगे हम चलते हैं। अब अगले स्विचेस पर हम आते। जो nmap का हेल्प था उसको मैं एक बार और आपको दिखा देता हूँ। होस्ट डिस्कवर हम करने वाले, इसमें मैंने आपको अभी बताया SN। अब आगे ही चलते हैं हम, इसको PN, इसको don't ping. अब देखिए don't ping में क्या होता है कि हम यदि किसी IP को स्कैन करते और हम नहीं चाहते कि ये होस्ट डिस्कवर करे या पिंग करे, तो हम don't ping का यूज़ करते हैं, जिससे ICMP packet वो सामने वाले टारगेट सर्वर पर सेंड नहीं करता है। अभी हम आगे चलते, इसे मैं आगे आपको और एक्सप्लेन करूँगा। अभी हम बात करते इन नंबर ऑफ स्विचेस की। अब देखिए क्या होता है कि कई बार पर्टिकुलर सर्वर पर ICMP packet response ना करे, ये पॉसिबल है क्योंकि सामने वाले ने फायरवॉल को इनेबल कर रखा है। मैं वापस से इसे इनेबल कर रहा हूँ। इसका IP आप याद रखिएगा 26 का IP है, और इस पर हमने पर्टिकुलर एक पोर्ट को अलाउ कर दिया। इसके लिए मैं एडवांस सेटिंग में जा रहा हूँ और इनबाउंड रूल्स के अंदर हम आए। इसमें बहुत से रूल्स होते हैं। इसमें आप एक लास्ट रूल देख सकते हैं, इसको वर्ल्ड वाइड वेब सर्विस, जो कि अलाउ नहीं है। मैं इसे इनेबल कर रहा हूँ। ये पोर्ट नंबर 80 पर इनेबल हो जाएगी, आप देख पाएंगे। मैं इसे आपको अगेन पिंग करके दिखा रहा हूँ। पिंग 192.168.200.26 इसका IP था, हम पिंग नहीं कर पा रहे, बट इस IP पर जो वेब की सर्विस है अब उसे हम कॉल कर सकते हैं 192.168.200.26। आप देख पाएंगे शायद हमें इसका एक पेज मिल जाएगा। आप देख सकते हैं हमें पेज मिला है। अब यदि मैं सेम कमांड यूज़ करता हूँ nmap की, तो अब ये IP हमें नहीं ला कर देगा क्योंकि इस पर ICMP packet को हमने ब्लॉक कर दिया है। आप देख पाएंगे अब हमें 6 IP मिले, 26 स्केप हो गया। अब हमें 26 IP को आइडेंटिफाई करना है nmap से, वो कैसे हम कर सकते उसे आप ज़रा देखिएगा। इसके लिए मैंने एक स्विच यूज़ करा, इस कॉल PS, then मैंने इसे एंटर करा तो एज वेल एज ये नंबर ऑफ होस्ट को डिस्कवर भी करेगा और उनके कॉमन पोर्ट को स्कैन भी करेगा। आप देख सकते हैं इसने हमें नंबर ऑफ 7 होस्ट ला कर दिए। जैसा कि आप देख सकते हैं जो 26 था वो भी इसे अवेलेबल हुआ है, उसका आईपी भी इसने हमें ला कर दिया है, as well as port number 80 इसने ओपन बताया है। पर अभी हम ये चाह रहे थे कि हमें ये पता चले कि होस्ट लाइव है या नहीं है, बस। तो इसके लिए हम एक और स्विच इसमें ऐड कर सकते हैं, इसको SN, जिससे ये पोर्ट स्कैनिंग डिसेबल कर देगा। आप देख पाएंगे जितने भी लाइव होस्ट होंगे उसने पूरे ला कर दिए, जबकि हमने केवल SN use करा था तो उस समय इसने हमें केवल और केवल वही पीसी ला कर दिए जिसने ICMP को रिस्पॉन्स करा। अब दोनों को बैकग्राउंड प्रोसेस में आपको बता देता हूँ। ICMP already हम डिस्कस कर चुके हैं, तो अब हम फिल्टर करने वाले इसकॉल ip.add, मैंने 26 को फिल्टर करा है। आप देख पाएंगे जब मैंने इस स्विच को यूज़ करा इसने 26 को आप देख पाएंगे पिंग करा है, बट हमें आउटपुट नहीं मिला है। देखिए दो बार रिक्वेस्ट आई है लेकिन हमारे पीसी ने उसे रिस्पॉन्स नहीं करा, रिप्लाई नहीं दिया। इसका मतलब होस्ट अनअवेलेबल है या अनरीचेबल है या डाउन है nmap के अकॉर्डिंग। बट हमने जब इसमें PS switch को यूज़ करा तो ये क्या करता है, ये सिंक पिंग करता है। थ्री वे हैंडशेक की एक प्रोसेस होती है जिसमें सबसे पहले जो पर्टिकुलर क्लाइंट होता है सर्वर को सिंक्रोनाइज पैकेट भेजता है। सर्वर यदि अवेलेबल होता है तो उसका एक्नॉलेजमेंट सिंक्रोनाइज दोनों क्लाइंट को भेजता है, फिर क्लाइंट उस पर्टिकुलर सिंक्रोनाइज का एक्नॉलेजमेंट सर्वर को भेजता है। इस तरह से ये थ्री वे हैंडशेक प्रोसेस होती है। इसे आगे हम डीपली जानेंगे। अभी आप ये जान लीजिए कि मैं उसी का यूज़ करके होस्ट को आइडेंटिफाई कर रहा हूँ, राइट। तो आप देख पाएंगे मैंने PS switch को यूज़ करा है, इसमें मैंने इसे रीस्टार्ट करा एंटर मैंने इसे करा है। अब इसने ICMP packet send नहीं करा है। मेरे इस क्लाइंट या nmap ने सर्वर पर एक सिंक्रोनाइज पैकेट भेजा है, सर्वर ने उसका सिंक्रोनाइज और एक्नॉलेजमेंट दिया है और फिर मेरे nmap ने उसे रीसेट भी भेज दिया है। यहाँ 3-वे हैंडशेक कंप्लीट नहीं हुआ है, बट हमें कुछ रिप्लाई ज़रूर मिला है सामने वाले से, जिससे हमें ये पता चल गया कि वो लाइव है, राइट। तो यहाँ हमने आप देखेंगे मेरे एक रैंडम पोर्ट से सामने वाले के पोर्ट नंबर 80 जो कि उसके फायरवॉल में हमने अलाउ करा था, उस पर ये रिक्वेस्ट गई, जैसा आप देख पा रहे हैं। फिर उसने हमें उसी पोर्ट से रिस्पॉन्स करा है, फिर हमने उसे रीसेट भेजा है। आप एक बार 3-वे हैंडशेक अच्छे से पढ़ लीजिएगा तो जो मैं समझा रहा हूँ वो आप अच्छे से समझ पाएंगे। आगे हम चलते हैं। अब इसी तरह से मान लीजिए मुझे अनदर पोर्ट को यूटिलाइज करना है, हो सकता है कि पोर्ट नंबर 80 अवेलेबल ना हो, तो आप पोर्ट डिफाइन कर सकते हैं 443। तो हमने पोर्ट नंबर 443 इस बार डिफाइन करा है। आप देख पाएंगे पोर्ट नंबर 80 स्किप हो चुका है जो कि 26 पर था, बाकी इसने हमें 6 IP ला कर दिए। सेम आप देख पाएंगे कि इसने मेरे इस पीसी के पोर्ट नंबर 443 पर रिक्वेस्ट भेजा है, बट मेरे इस पीसी ने जिस पे हमने फायरवॉल इनेबल करा है उसने इसको रिस्पॉन्स नहीं करा। दो बार इसने पैकेट भेजा, दोनों बार हमने रिस्पॉन्स नहीं दिया, जिससे इसको नहीं पता चला कि हमारा पीसी लाइव है या नहीं है। आगे हम चलते हैं। आप इसी तरह से अनदर पोर्ट डिफाइन कर सकते हैं, तो डिपेंड ऑन you, आप जो भी पोर्ट लेना चाहे सारे कॉमन पोर्ट आप चेक कर सकते हैं। हो सकता है सामने वाले पीसी पर किसी ना किसी पोर्ट को फायरवॉल में अलाउ किया गया हो, तो हमें सभी चेक करना होता है। आप देख सकते हैं इसमें तो 5 ही आउटपुट हमें मिला है। अगेन दो रिक्वेस्ट हमारी सेंड हुई है लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, जिससे केवल 5 पीसी से मिले। मैं आपको 27 को फिल्टर करके दिखा देता हूँ, जिससे आप समझ पाएंगे किस तरह से ये रिस्पॉन्स दे रहा है। आप देख पाएंगे इसने 172.25.10.2 से 200.27 पर एक रिक्वेस्ट गई है, जिसका आपको रिप्लाई लाकर दिया है, जिससे हमें ये पता चल गया ये लाइव है, राइट। आगे हम चल रहे हैं, मैं आपको nmap का वापस से हेल्प दिखा रहा हूँ। इसमें हम अगला जो स्विच यूज़ करने वाले उसकी हम बात करते हैं। तो मैंने अभी आपको PS बताया था, अब हम PA पर आते हैं। अब देखिए PS का मतलब हमने उसे सेंड करा था TCP synchronise packet. अब हम TCP का एक्नॉलेजमेंट उसे सेंड करेंगे, हो सकता है इससे हमें रिप्लाई मिल जाए। तो कमांड यही रहेगी आपकी, बस आपको PA use करना है, then enter करना है। शायद हमें ये लाइव होस्ट ला दे। आप इसे एनालाइज करने के लिए अगेन Wireshark पे हम चलते हैं। आप देख सकते हैं इस बार इसने एक्नॉलेजमेंट पैकेट सेंड करा होगा, अभी तक तो सेंड नहीं हुआ है, थोड़ा सा वेट करते हैं क्योंकि ये तो सारे पुराने ही पैकेट है हमारे। एक बार 2.1 को हम देखते हैं, आप देख सकते हैं हमने सिंक्रोनाइज पैकेट भेजा है बट उसका कोई रिप्लाई नहीं मिला है। यहाँ भी आप देख पाएंगे। थोड़ा सा हमें वेट करना होगा। हमने अगेन बाय डिफ़ॉल्ट ये पोर्ट नंबर 80 पर ही जाता है। इसका आउटपुट जैसे आता है हम इसे कंटिन्यू करेंगे। आप देख सकते हैं इसने बताया है कि 0 होस्ट अब है, क्योंकि किसी भी होस्ट ने इसे रिप्लाई नहीं दिया होगा। आप चाहे तो किसी भी होस्ट को फिल्टर आउट करके देख सकते हैं। सारे होस्ट के आईपी पर इसने पैकेट सेंड करा है बट रिप्लाई इसे नहीं मिला है, जिसकी वजह से इसने बताया कि 0 होस्ट अब। ठीक है, हम एक बार पोर्ट चेंज करके देखते हैं 443, शायद अब हमें आउटपुट मिल जाए। अब देख पाएंगे अब जो हमारा पैकेट गया है वो सामने वाले सर्वर के पोर्ट नंबर 443 पर गया है। अब देखिए हमारे पास 65,536 पोर्ट्स होते हैं, इसमें से कॉमन यूज़ पोर्ट आप यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो आप एक्नॉलेजमेंट देख सकते हैं हमने सेंड करा है, इसका भी रिप्लाई नहीं मिला है हमें, तो ये होस्ट अब नहीं बताने वाला है। आप दूसरे आईपी पर जा सकते हैं। सेम यहाँ भी हमने अभी तो यहाँ स्कैन नहीं हुआ है, थोड़ा सा वेट करते हैं, हम दूसरा आईपी चेक करते हैं जब तक। यहाँ देख सकते हैं हमने 80, ठीक है। अभी थोड़ा सा हमें वेट करना होगा क्योंकि अपडेट नहीं हुआ है। ये तो अपडेट हो गया, 27 हम चेक करते हैं। तो ये वन बाय वन सारे आईपी को एक्नॉलेजमेंट सेंड कर रहा है पोर्ट नंबर 80 पर। यदि एक्नॉलेजमेंट का किसी तरह का हमें आउटपुट मिलता है तो हम ये बोल सकते हैं कि वो लाइव है, और आउटपुट नहीं मिला मतलब वो लाइव नहीं है, राइट। अब जैसा कि हमें पता है कि वो तो लाइव है, लेकिन इस पर्टिकुलर पैकेट का हमें आउटपुट नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से इसने बताया कि 0 सब। आगे हम चलते हैं, अगले स्विच पर हम आते हैं। अगला जो स्विच है nmap में अगेन मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस कॉल PU। अब यहाँ पर UDP ping हम करने वाले हैं। अब कई बार होता है कि हो सकता है कि TCP block हो, UDP enable हो, तो UDP का हम यूज़ कर सकते हैं। तो PU मैंने यूज़ करा है, ये आइडेंटिफाई करके हमें शायद बता देगा कि कितने होस्ट लाइव है। आप देख सकते हैं 5 तो इसने हमें ला कर दिए है, राइट। तो यहाँ पर इसने बैकग्राउंड में यदि मैं आपको बताऊँ तो इसने UDP packet को सेंड करा और सामने वाले ने बताया कि डेस्टिनेशन अनरीचेबल पोर्ट, राइट। हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन रिप्लाई तो मिला है, जिससे हमें ये पता चल गया कि ये होस्ट अब है। इसी तरह से आप दूसरे आईपी पर हम आते हैं जिसका हमें रिप्लाई नहीं मिला होगा। आप देख सकते हैं 2 बार पैकेट सेंड हुआ है, लेकिन फायरवॉल ने इसे शायद रिस्पॉन्स नहीं करने दिया है होस्ट को, जिसकी वजह से इसने हमें बताया कि ओनली 5 होस्ट अब। आप इसी तरह से किसी और आईपी को आप फिल्टर करके देख सकते हैं। अगेन आप देख पाएंगे इसने आउटपुट हमें दिया है 200.1, दो बार पैकेट हमारा सेंड हुआ है यूडीपी का, बस रिप्लाई हमें नहीं मिला है। तो आप देख पाएंगे उस आईपी को इसने नहीं बताया। तो आप इस तरह से नंबर ऑफ पोर्ट भी डिफाइन कर सकते हैं। My favourite is 53, ये डीएनएस के लिए यूज़ होता है, इसका आउटपुट मिलने की संभावना ज़्यादा होती है। आप देख सकते हैं हमारे पास टोटल होस्ट हो गए अब 6, राइट। तो आप इस तरह से नंबर ऑफ आईपीस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं नेटवर्क के अंदर। ये आर्टिकल भी इसी तरह से आइडेंटिफाई करता है। आगे हम चलते हैं, इसका जो अगला स्विच है उस पर हम आते हैं, इसको PY। आप देख पाएंगे PY हमारे पास अवेलेबल है, हम इसको यूज़ करके भी देख सकते हैं। तो PY ये एक अनदर टाइप का पैकेट सेंड करेगा। आप देख सकते हैं 6 होस्ट इसने लाइव बताया, जैसा कि आप देख पाएंगे। इसने जो PY हमने यूज़ करा था यहाँ प्रोटोकॉल चेंज कर दिया है इसने। हमने सामने वाले को इसी प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग पैकेट भेजा, फिर सामने वाले ने उसका हमें रिस्पॉन्स कराया। इसी तरह से मैं दूसरे आईपी को आपको दिखा देता हूँ, आप इसे भी अच्छे से देख पाएंगे। हमने पैकेट भेजा है और इसने रिस्पॉन्स करा है, राइट। आगे हम चलते हैं। अब देखिए nmap इसलिए सबसे ज़्यादा बेटर है क्योंकि हमारे पास नंबर ऑफ आप बोल सकते रास्ते होते हैं जिनका हम यूज़ करके ये पता कर सकते हैं कि लाइव होस्ट कितने हैं नेटवर्क के अंदर, राइट। मैंने आपको जितने भी पॉसिबल वे हो सकते थे वो आपको बताया कि nmap का आप यूज़ करके किस तरह से लाइव होस्ट को डिस्कवर कर सकते हैं, राइट। अब इसके अलावा जो वे आप इनको आप यूज़ करके देखिएगा, जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने आपको बताया है। आगे हम चलते हैं। मान लीजिए पेनिट्रेशन टेस्टिंग के लिए आप किसी नेटवर्क के अंदर जाते हैं, मतलब कंपनी के अंदर आपको ले जाके बिठा दिया गया है और अब आपको पता करना है कि कितने होस्ट लाइव है। दोनों में केवल एक ही अंतर आएगा, क्योंकि ये जो तरीका मैंने आपको बताया ये जब हम रिमोटली एसेस करते हैं यूजिंग बाय VPN तब हम इस स्टेप को फॉलो करते हैं। लेकिन कई बार होता है कि कंपनियां हमें रिकमेंडेड करते हैं कि आप हमारे नेटवर्क के अंदर आइए और पेनिट्रेशन टेस्टिंग कीजिए, तो उस केस में हम जब इन्हीं स्विचेस को यूज़ करेंगे तो वहाँ आर्प स्कैन होगा। आर्प एक पर्टिकुलर पैकेट होता है जो कि इन the lane utilise किया जाता है कम्युनिकेशन के लिए। बेसिकली इसमें आईपी टू मैक ट्रांसलेट किया जाता है। ये कैसे काम करता है मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ सिंपल सा nmap लिया -sn, और एक्चुअल जो मेरा नेटवर्क है मैं इसे अभी डिफाइन कर रहा हूँ पब्लिक 24। अब मैं आपको Wireshark पे लेके जा रहा हूँ, हम इसे स्टॉप करते हैं, इंटरफेस में चेंज कर रहा हूँ। मेरा एक्चुअल नेटवर्क जो है मैं उसे स्कैन करने वाला हूँ।
या मैंने फिल्टर कर दिया ARP ARP। आप देख पाएंगे जब मैंने स्कैनिंग करा तो ये पर्टिकुलर मेरे पीसी से मेरे नेटवर्क के अंदर हर एक आईपी को डिस्कवर करने की कोशिश कर रहा है। ये बोल रहा है who is 192.168.1.26, who is 192.168.1.27। इस तरह से ये पूरे नेटवर्क के अंदर इस पर्टिकुलर आर्प पैकेट को वर्डकास्ट कर रहा है। वर्डकास्ट पैकेट नेटवर्क के अंदर जितनी भी डिवाइसेस अवेलेबल होती है उन सभी के पास जाएगा। अब यदि उन डिवाइस के पास फायरवॉल इनेबल भी है तो वो इसका रिस्पॉन्स ज़रूर करेंगे। आप देख पाएंगे इसने नेटवर्क के अंदर जितने भी मेरे लाइव पीसीस थे उनकी डिटेल इसने हमें लाकर दी है, राइट। तो अब कमांड वही है, इस पर कोई चेंजेस नहीं हुआ। अब ये इन the lane में हूँ तो ये पिंग नहीं करेगा, ये आर्प करेगा, राइट। मैं आपको ICMP दिखा देता हूँ। तो इसने सारे पीसीस को पिंग नहीं करा है, जबकि हमने जब VPN connection बनाया था तो इसने पिंग करा था। आप देख पाएंगे ये पिंग तो मेरा जो IP है, फायरवॉल है, वो मेरे गेटवे को कर रहा है, लेकिन मेरे पीसी ने मेरे नेटवर्क के अंदर किसी भी पीसी को पिंग नहीं करा है, राइट। तो आप ये हमेशा याद रखिएगा, जब आप इन the lane होते हैं तो आपके पास आर्प स्कैन होता है जिसका हम यूटिलाइज करके लाइव होस्ट को इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, हमें ज़्यादा अप्रोच करने की ज़रूरत नहीं होती है। अब इसके अलावा जो दूसरा टूल है मैं आपको बता देता हूँ, it's called netdiscover. ये भी एक अच्छा टूल है। इसमें आपको इंटरफेस डिफाइन करना है और इंटर कर देना है। ये बाय डिफ़ॉल्ट नेटवर्क की रेंज को डिटेक्ट कर लेता है और आपको बता देगा कि उस नेटवर्क के अंदर कितने पीसी लाइव है। आप देख पाएंगे ये नंबर ऑफ पीसी हमें ला कर दे रहा है जो कि उस नेटवर्क के अंदर लाइव है। आप देख सकते हैं इसने हमें कुछ लाइव होस्ट ला कर दिया है। अगेन इसने ये भी बताया कि ये लाइव होस्ट किस तरह से लेकर आया है। तो इसने आर पर रिक्वेस्ट को सेंड करा है जिसका इसे रिस्पॉन्स मिला होगा, जिसके अकॉर्डिंग इसने हमें बताया कि करीबन 10 होस्ट लाइव है और उसकी पूरी डिटेल इसने दी है, like IP address, MAC address और बाकी डिटेल आप देख सकते हैं। I think ये आपको अब अच्छे से समझ में आया होगा कि नेटवर्क के अंदर जब एक अटैकर या एक पेनिट्रेशन टेस्टर इंटर करता है तो किस तरह से वो लाइव होस्ट को आइडेंटिफाई करता है। जब तक उसे लाइव होस्ट नहीं मिलेंगे वो आगे की अप्रोच नहीं कर सकता है, क्योंकि लाइव होस्ट के ही ऊपर अगली स्टेप उसकी डिपेंड करती है। इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए। आपको यदि कोई डाउट है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।